नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Login Computers पे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है सिक्योरिटी को लेकर, यानी कि USB write protection को लेकर। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप अपने पेन ड्राइव को कैसे WriteProtected बनाओगे। तो अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो जो कि USB प्रोटेक्शन को लेकर के था, जो कि पेन ड्राइव को WriteProtected बनाया था मैंने, वो अगर आपने नहीं देखा है तो वो जाके देख लीजिएगा ज़रूर से ज़रूर, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। लेकिन आज की वीडियो में मैं बात बताने वाला हूँ कि आप अपने सिस्टम को USB write protected कैसे बनाओगे। तो कोई भी पेन ड्राइव अगर आपके सिस्टम में कोई लगाता है और चाहता है कि आपके सिस्टम से कोई डेटा वो ले पाए बिना आपके अनुमति के, तो ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं होगा। आप ऐसे सिक्योरिटी लगा सकते हो कि कोई भी अपना पेन ड्राइव लगा के आपके सिस्टम से कोई डेटा नहीं ले पाएगा। तो यही आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ और कैसे आप USB प्रोटेक्टेड बनाओगे अपने सिस्टम को, ये पूरा स्टेप बताने वाला हूँ जो कि रजिस्ट्री के थ्रू पॉसिबल होगा। तो आप वीडियो को पूरा स्टेप बाय स्टेप पूरे लास्ट तक वॉच कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ वीडियो को और चलता हूँ अपने सिस्टम के स्क्रीन पे। उसके पहले मैं आपको बता दूँ कि मेरा नाम है अनूप और आप देख रहे हैं अपना चैनल Login Computers. तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए, लेट्स गो। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैं आ गया हूँ अपने सिस्टम के स्क्रीन पे और ये है मेरे चैनल का स्टेटस जो आपके सामने अभी शो हो रहा है। तो थोड़ा जो मेरा सब्सक्राइबर देख रहा है इसका आंकड़ा थोड़ा सा बढ़ाने में हेल्प कीजिए, चैनल को थोड़ा लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मैं शुरू करूँ वीडियो को। तो आपको बता दूं पहले मैं नोटपैड में यहाँ पे रजिस्ट्री का कुछ वैल्यू एंट्री कर रखा हूँ यहाँ पे, जिसकी हमें जिसकी हेल्प से हम रजिस्ट्री में कुछ वैल्यू ऐड कराएंगे, जिसके थ्रू हम अपना जो पेन ड्राइव का WriteProtection है वो इनेबल कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो हमारा Window Registry Editor 5 वर्जन है, तो ये एक जो फर्स्ट वाला आप देख रहे हो ये इनेबल करने के लिए है और दूसरा जो है डिसेबल करने के लिए है। तो हम यहाँ पे रजिस्ट्री एडिट पहले रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन कर लेंगे यहाँ पे, और मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ रहा है। तो इसमें जो हमारा है HKEY_LOCAL_MACHINE उसको एक्सपेंड करना है। तो इसमें आपको दिख जाएगा यहाँ पे सिस्टम, और सिस्टम के अंदर आपको कंट्रोल दिखेगा। कंट्रोल को एक्सपेंड करेंगे यहाँ पे, तो कंट्रोल के अंदर हमें जाना है, ढूंढना है स्टोरेज को लेकर, स्टोरेज तो वो हमें यहाँ पे दिखेगा नहीं। स्टोरेज डिवाइस पॉलिसी जो है हमारा स्टोरेज डिवाइस पॉलिसी वो यहाँ पे इस पर नहीं दिख रहा है हमें। तो आप देख सकते हैं, आप इसको कंट्रोल पे राइट क्लिक करके आप इसको मैनुअली भी बना सकते हो। तो ये थोड़ा लेंदी हो जाएगा, समझने में मुश्किल हो जाएगा लोगों को, तो इसीलिए मैं यहाँ पे एंट्री करके यहाँ नहीं दिखाऊंगा। मैं डायरेक्ट उस की को की को शॉर्टकट तरीके से इस पर ऐड कराऊंगा। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ पे हम रजिस्ट्री एडिटर जो हमारा पहला है डिसेबल कमांड के लिए, इनेबल के लिए जो हमें इनेबल करना है, तो उसके लिए इसको कॉपी कर लेंगे और कॉपी करके हम इसको नोटपैड में ओपन करेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे नोटपैड ओपन कर लिया हूँ और नोटपैड ओपन करते ही यहाँ पे आपको ये पेस्ट कर देना है और इस नोटपैड को आपको सेव एज करना है। और सेव एज करने के बाद आप जो भी लोकेशन दोगे आप लोकेशन दे दोगे। मैं यहाँ डॉक्यूमेंट का लोकेशन दे रहा हूँ और फाइल नेम आप यहाँ पे कुछ भी दे सकते हो, इनेबल डिसेबल या कुछ भी। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रॉपर तरीके से समझने के लिए USB write protection enable, ये मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो WriteProtection इनेबल यहाँ पे हो गया। और इसके बाद आपको चलिए USB हटा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको लास्ट में एक चीज़ ऐड कराना पड़ेगा, डॉट आर ई जी, यानी registry file dot R E G, आप ध्यान रखना ये ऐड कराना है आपको। और उसके बाद सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है यहाँ पे। तो सेव पे क्लिक करते ही आपका जो फाइल है वो रजिस्ट्री वैल्यू में सेव हो जाएगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ चल के डॉक्यूमेंट्स में कहाँ सेव हुआ है हमारा फाइल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ये WriteProtection इनेबल का जो है ये हमारा सेव हो चुका है फाइल, जो कि इस पर क्लिक करते ही ये वैल्यू हमारे रजिस्ट्री में ऐड हो जाएगी। तो इस पर अभी क्लिक मैं करूँगा नहीं, मैं पहले आपको अपना ड्राइव ओपन करके दिखा देता हूँ पेन ड्राइव कि हमारा डेटा उससे कॉपी हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे ये है मेरा पेन ड्राइव का है जो अब मैं कॉपी करूँगा अपने ई ड्राइव से। ये लॉगिन नाम से जो है मेरा ये पेन ड्राइव है थर्टी टू जी बी का। तो इसमें देख रहा हूँ तो मैं ई ड्राइव का डेटा अपने पेन ड्राइव में ईजिली पेस्ट कर पा रहा हूँ, यानी कि अपने सिस्टम से हम डेटा पेन ड्राइव में ले सकते हैं। तो इसी को हमें ब्लॉक करना है, ध्यान रखें आप। तो देखिए मेरा ये ई ड्राइव है यहाँ पे और ये मेरा सामने पेन ड्राइव है। तो अब मैं इस रजिस्ट्री फाइल जो मैंने बनाया था अभी उसको थोड़ा रन करा के अब आपको सामने चेक करा देता हूँ मैं क्या हमारा वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आप देख सकते हैं इस पर मैंने क्लिक किया और ये पूछ रहा है एडिंग होने के लिए are you want to confirm, तो हम ओके कर देंगे इस पर। तो ये देखिए the key and value content user और registry has been successfully deployed. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरा ऐड हो गया है रजिस्ट्री में ये वैल्यू जाके। तो अब हमारा जो प्रोटेक्शन है वो इनेबल हो जाए। तो देखिए कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, तो देखता हूँ कि होता है या नहीं। तो देखिए मैं यहाँ पे पेस्ट करने पे ये इजीली पेस्ट हो गया है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हम करेंगे क्या कि पेन ड्राइव को हम निकाल के वापस से इंसर्ट करेंगे और उसके बाद चेक करेंगे। तो देखिए पेन ड्राइव मैंने निकाल लिया है यहाँ पे और दोबारा मैंने लगा भी दिया। तो देखिए ये आ गया। अब यहाँ से हम ओपन फोल्डर करके चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोबारा से मेरा पेन ड्राइव ओपन हो गया है। अब हम फिर दोबारा डेटा इस पर पेस्ट करके चेक करा रहे हैं आपको। तो देखिए ये हमने कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर रहे हैं। तो देखिए हमारा जो आ गया एरर यहाँ पे, the disk is write protected, यानी कि अब कोई भी पेन ड्राइव लगाएगा आपके सिस्टम में और चाहेगा कि आपका डेटा वो अपने पेन ड्राइव में ले सके, तो ये मुमकिन नहीं हो पाएगा।
बिना आपके परमिशन के। तो आप देख सकते हो इजीली ब्लॉक हो गया हमारा, अब डेटा नहीं जाएगा और ना ही रिप्लेस होगा। ये हर जगह Write Protection दे देगा, एडिट भी नहीं कर सकते, रीनेम भी नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, मतलब अपने सिस्टम से डेटा वहाँ नहीं जा पाएगा। लेकिन अगर हम पेन ड्राइव से डेटा लेंगे तो वो ईजिली चला आएगा। तो चलिए अब हम दूसरे कमांड की तरफ बढ़ते हैं अपने, कि अब तो हमने इसको इनेबल कर दिया, Write Protection लगा दिया, अब इसको हटाएंगे कैसे। तो इसके लिए हमारा जो ये दूसरा कमांड है सेम वही प्रोसेस फॉलो करेंगे यहाँ पे, जो कि पीछे जैसा नोटपैड में बनाया था, बहुत ही ईजी है। तो नोटपैड में इसको पेस्ट कर देंगे और नोटपैड को फिर वैसे ही सेव करा लेंगे। जस्ट थोड़ा सा लास्ट में चेंज कर देंगे, इनेबल की जगह पे डिसेबल यहाँ पे नाम दे देंगे और डॉट आर ई जी पहले की तरह बिल्कुल सेम डॉट आर ई जी लगा के हमको देख सकते हैं आप। सिंपली इनेबल को हटा दिया मैं यहाँ पे, अब डिसेबल लिख लेता हूँ और सिंपली बस इसको सेव कर देना है, कुछ नहीं करना है। तो चलिए सेव हो गया। तो वहाँ पे मेरे डॉक्यूमेंट में ये भी आ गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे बस डबल क्लिक करेंगे और इस वैल्यू को हम दोबारा ऐड करा लेंगे। अगर इस वैल्यू को हम ऐड कराएंगे तो हमारा Write Protection जो इनेबल हुआ था वो डिसेबल हो जाएगा और हम इजीली डेटा फिर से वापस पेन ड्राइव में रख पाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे रन करा दिया है इसको। अब मैं आपको चेक करा देता हूँ, पेन ड्राइव मैंने निकाल लिया और दोबारा फिर से लगा रहा हूँ इसको। तो देखिए मेरा पेन ड्राइव आ चुका है यहाँ पे। अब मैं यहाँ से ये डेटा अगर स्वाइप कर रहा हूँ तो देखिए ईजिली हमारा पेस्ट हो चुका है। वहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप ईजिली हो रहा है, रिप्लेस भी हो रहा है फाइल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप चाहे तो इसको इनेबल कर सकते हैं और डिसेबल कर सकते हैं, दोनों कमांड आपको मैंने बता दिया और मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा ये कमांड, आप इजीली वर्क कर सकते हो। तो कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये जो मैं दिखा रहा हूँ सब्सक्राइबर का आंकड़ा दोस्तों ऊपर ले जाना है, तो बताइए वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने टेक्निकल दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।